नमस्कार दर्शकों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। दर्शकों, आज का जो हमारा वीडियो है वो आपके लिए बेहद आवश्यक होने वाला है। हम लोग बात करने वाले हैं कि आपके घर में जो टेलीविज़न है, टीवी है, उसको वास्तु के हिसाब से आपको कहाँ रखना चाहिए या किस दीवार पर आपको वो लगाना चाहिए, क्योंकि वास्तुशास्त्र जो है वो हर एक व्यक्ति के जीवन में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। वास्तु के हिसाब से अगर अपने जीवन में सभी चीज़ों को आप रखते हैं तो यह आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा। परंतु किसी भी कारण से अगर आप सारी बातों को जानने के बाद भी वास्तु को इग्नोर कर देते हैं, आपको सब कुछ पता है और सब जानने के बाद भी अगर वास्तु को आप नहीं मानते हैं तो यह आपके लिए अच्छा बिल्कुल भी नहीं होगा। वास्तुदेव आपको बहुत ज़्यादा परेशान करेंगे और इस कारण से आपको आपके जीवन में परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। तो आइए जानते हैं उस मुद्दे के बारे में। परंतु उससे पहले क्या करना है, आपको वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और वीडियो के नीचे में आपको अपना नाम कमेंट कर देना है। उसके बाद वीडियो को बड़े ही ध्यान से सुनना है। तो आइए अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, टीवी को हमेशा अगर पॉसिबल हो तो अग्निकोण में ही रखना चाहिए या अग्निकोण का जो दीवार होता है आपको वहीं पर में टीवी को सेट भी करना चाहिए, क्योंकि अग्निकोण जो है वो टीवी के दृष्टिकोण से बहुत ज़्यादा बेहतर होता है। आपको बता दें कि अग्निकोण पूरब और दक्षिण दिशा के जो मध्य का स्थान होता है, जो इसका कोना होता है, उसको अग्निकोण कहते हैं। इस दिशा के स्वामी भगवान अग्निदेव स्वयं होते हैं और इसका आधिपत्य शुक्र ग्रह के पास में होता है। यानी कि अगर आप ये करते हैं तो इससे आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा और भगवान सूर्य की कृपा भी हमेशा आपके ऊपर बनी रहेगी। परंतु किसी भी कारण से अगर ये नहीं कर पाते हैं तो यह आपके लिए अच्छा नहीं होगा। अब अच्छा क्यों नहीं होगा, आप इस पर ध्यान दें। इस दिशा का नाम ही है अग्निकोण, यानी कि जिस कोने में आग हो, जिस कोने में ताप हो, और टेलीविज़न जो है वो ताप से चलता है, उसका संचालन बिजली के द्वारा किया जाता है। तो अगर अग्निकोण में इसको रखते हैं तो वास्तु पुरुष, वास्तुदेव आपकी सहायता बहुत ज़्यादा करेंगे और इससे वो आपसे बहुत ज़्यादा प्रसन्न रहेंगे। परंतु जब ये कोना गर्म होता है तो कुछ पॉइंट पर भी आपको ध्यान देना होगा, जैसे कि इस कोने में कभी भी आपको बोर्डिंग नहीं डालना चाहिए। बोर्डिंग यानी कि चापाकल हो गया, समरसेबल हो गया, या जो भी पानी का स्रोत होता है वो आपको यहाँ पर में नहीं डालना है। बोर्डिंग, हैंडपंप, पानी की टंकी या नल, ये सब चीज़ें जो है वो आपको अग्निकोण में कभी भी किसी भी हालत में नहीं डालना चाहिए, क्योंकि अगर आप ये करते हैं तो पानी का काम क्या होता है, वो आग को बुता देता है। यानी कि जहाँ ताप है वो उसको नरम बना देगा और जब वो दिशा नरम हो जाएगी तो आपका भाग्य भी सुस्त हो जाएगा, आपका भाग्य भी नरम हो जाएगा और फिर आप खुद के जीवन में अपने आप से, अपने भाग्य से आप जो उम्मीद करेंगे वो आपको बिल्कुल भी प्राप्त नहीं हो पाएगा। हाँ, अगर कुछ करना है तो आपको अग्निकोण में कोई बल्ब लगा देना है और उस बल्ब को आपको ध्यान देना है कि प्रत्येक दिन वह बल्ब जलेगा, प्रत्येक दिन वह बल्ब जलेगा। अगर ये होता है तो वास्तु दोष अगर आपके घर में कहीं भी है तो अग्निकोण में बल्ब को जलाने से वास्तु दोष दूर हो जाएगा और आपके घर में सिर्फ आपकी ही नहीं, उस घर में जो भी लोग रहेंगे, जो लोग रहते होंगे, उनकी उन्नति बहुत ज़्यादा होगी, उनका भाग्य, उनका समय उनका साथ देगा और वो अपने जीवन में सुख, समृद्धि और शांति को प्राप्त कर पाएंगे। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद और उपयोगी रहा होगा। अगर आपके मन में कोई प्रश्न, कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मैं उम्मीद करता हूं अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो को हर जगह शेयर कर देना है। तो हमारी आपकी मुलाकात एक नए वीडियो में होगी, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। श्री राधे।